हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ काश फॉम वेब बेसिक्स तो गाइस थोए टाइम पहले मैंने अपने आईफॉन का बैक अप लिया था और वह बैक अप अल्रेडी मैं अपने हाइड ड्राइव में स्टोर कर चुका हूँ तो सिंस वो बैक अप फाइल काफी बड़ी थी तो मेरा सी ड्राइव फुल होने लगा है और मैं चाहता हूँ कि मैं उस बैक अप फाइल को रिमूब कर दूं या डिलीट कर दूं तो मैंने यह अब्जर्व किया कि काफी लोगों को यह प्रॉब्लम होती है अपने बैक अप तो गाइज आज हम बात करने वाले हैं आउट फाइंड आइट्यूंज बैक अप फाइल लोकेशन ओन विड़ो तो गाइज सीखने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें अगर अभी तक कि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक करते हैं तो गाइज है हमारि हमारी मंच्छerin है ठेक गुल करने के बाद अब जैसे की देख भारे हमारा लोकल टन ची मोट जयादा लगाई तो आप हमें यही खाली करना है तो इसके लिए यह आप डिलीट करना आ है यहाप तो एक बार इसके अंदर जाने से पहले एक काम करेंगे आप मुझे फॉल्लो करते जाए एक बार एक बार यहाँ पर आप search में type कीज़े, control panel, control panel पर एक बार यह open करेंगे, तो अब यहाँ पर हमें दिख रहा है appearance and personalization, तो एक बार इस पर click करेंगे, इस पर click करने के बाद यहाँ पर हमें दिख रहा है, show hidden files and folder, एक बार इस पर click करेंगे, and यहाँ पर, अब हम इसको choose करेंगे, show hidden file and folder पर, यहाँ से अब इसको exit करते हैं, तो guys, this PC पर एक बार वापस click करेंगे, इस PC में enter करने के बाद हम यहाँ पर local disk C पर click करेंगे, local disk C में आने के बाद, अब हम यहाँ पर users पर click करने के बाद यहाँ पर यहाँ तीन options देख रहे हैं, default, max and public, तो max हमारे laptop का नाम है, मेरे laptop का नाम max है, तो हम यहाँ पर max के option से दिखाई दे रहे है, आपके laptop के जो भी नाम होगा आपको वह पर visible होगा, तो आप पर click करना, तो यहाँ पर max पर click करने के बाद हम यहाँ पर app data पर click करेंगे, अब हम यहाँ पर देख पा रहे है, अगर हम नहीं होता तो आपको यह नहीं मिलता वापे, तो इस पर click करेंगे, अब हम आप data करने के बाद हम यहाँ पर roaming पर click करेंगे अब हम यहाँ पर देख पा रहे है, अब हम इस पर click करेंगे, Apple computer में enter करने के बाद हो या पर Mobile Sync क्लिक करेंगे तो हम या पर backup repeating folder देख पा रहे हैं जैसे हम देख पा रहे हैं हैं जाए इसलिए कोके क्लिक करें तो आपको जो भी आपना backup डिलीट करने तो आप गो कर करेंगे अप्रपर्टीज के तलिक करेंगे तो गाइस गइड़ेट हो रही है तो गाइस जैसे के मुद देख पाने है शिक्सके शिटीबी का है तो गाइस हमें कोई भी बैकप फाइल अभी रखने नहीं है तो मैं इसको सारे डिलीर करता हूं मैं इसको सारे सिलेक करता हूं अब हम शिफ्ट एंड डिलीट दबाएंगे गाइस हम शिफ्ट एंड डिलीट इसके दबाएंगे क्योंकि अगर मैं खाली डिलीट दबाऊंगा तो रिसाइकल बिन में चली जाएगा इसको डिलीट कर देते हैं तो गाइस यह डिलीट हो रहा है तो इसको डिलीट कर देते हैं कि काफी बड़ा हो गया था यह जैसे कि हम देख पा रहे है अब यह सिक्स मिनट शो कर रहा हमें सिक्स मिनट लगेंगे डिलीट करने में तो इसको फास्ट परवड करते हैं थोड़ा तो गाइस जैसे कि हम देख पा रहे हैं हमारा यहां पर बैक अप डिलीट हो चुगा तो एक बार चलते लिए वापस देखते हैं हमारे इस पीसी पर क्लिक करेंगे तो गाइस जैसे कि हम देख पा रहे हैं हमारे पास वापर स्टोरेज काफी फ्री हो गई है तो गाइस एक और मेथड है जिस पर हम वहाँ पर पहुँच सकते हैं तो काफी सिंपल मेथड है तो अब यहां आपकी कीबोड पे इंडोर्स का बटन होगा आप एक बार उसको क्लिक कीजिए यह टाइप हीर फो सर्च पे टाइप हीर टू सर्च पे और यहां पर यहां पर यहां पर डिरेक्ली पहुच जाएंगे है अब हम यहां पर वापस Apple Computer पे टाइप करेंगे। आ हम एक बार इस्पह बार फ्यक्रेंगे हैं ऑप यहां पर अनुबाद स्जिय। करेंगे हम एक बार पड़ गसे वयुच करके हैं बटाराया कि हम दूएट कर चुके हैं बट अगर हम वहां से गाराफ एगर यहां आप आना चाहते हैं, तो हम directly भी आ सकते हैं तो guys, अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो या आपने भी इस वीडियो से कुछ सीखाओ तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए Thanks for watching